जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, दुनिया में जब भी हैवी टैंकों का बात आता है तो सबसे पहले चर्चा में आता है अमेरिकी M one Abrams, German Leopard two और इसराइल के मर्कावा टैंक। और अगर दोस्तों कभी ऐसा सिचुएशन होता है कि इन तीनों टैंकों में से किसी दो टैंक को एक दूसरे का सामना करना पड़ा तो उसमें आखिर में जीत किसका होगा। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर इसराइल के मर्कावा टैंक और अमेरिका के एम वन एब्राम टैंकों का सामना होता है तो किसको जीत मिलने का संभावनाएं अधिक होगा। वैसे तो ऐसा होने का संभावनाएं नहीं है क्योंकि दोनों ही काफी करीबी एलाई है और अमेरिका के द्वारा इसराइल को प्रोटेक्ट करने के लिए हर तरीके के काम किया जा सकता है। ऐसे में कभी अमेरिकी टैंक इसराइल के सामने आएगा ये तो संभव ही नहीं है। पर वीडियो के माध्यम से हम जानने का कोशिश करेंगे कि इन दोनों टैंकों में से कौन सा ज्यादा ताकतवर है और दोस्तों इसलिए टैंकों के फायर पावर, मोबिलिटी और आर्मर के बारे में ही चर्चा करेंगे। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों दोनों टैंकों के अगर बैकग्राउंड को देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि इसराइल के मर्कावा वन टैंकों को इसराइल के द्वारा 1978 में अपने बेड़े में शामिल किया गया, जबकि इसके चार साल के बाद ही इसराइल को इस टैंक को लड़ाई में उतारना पड़ा। रिपोर्टों के मुताबिक 1982 में इसराइल के द्वारा लेबनान वॉर में इन टैंकों का इस्तेमाल पहली बार किया गया था, जब टैंकों का सामना सोवियत जमाने के टी सिक्सटी टू के साथ हुआ और लड़ाई में टैंकों को काफी बेहतरीन सक्सेस मिला। इसके बाद इसराइल के द्वारा इन टैंकों को मॉडर्नाइज करते हुए मर्कावा मार्क टू टैंकों को तैयार किया गया, जबकि 1990 में टैंकों के तीसरा संस्करण मतलब मर्कावा मार्क थ्री को दुनिया के सामने लाया गया, जिनमें सबसे क्रिटिकल अपग्रेडेशन 120 मिलीमीटर के टैंक गन था। और फाइनली सबसे आखिर में इसराइल के द्वारा इस टैंक सीरीज के सबसे लेटेस्ट वर्जन मतलब मर्कावा मार्क फोर को दुनिया के सामने लाया गया है, जिसमें और ज्यादा ताकतवर इंजन के साथ साथ कई तरीके के sophisticated इक्विपमेंटों को लगाया गया है, जिनमें एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम भी शामिल है। जबकि दूसरी तरफ अमेरिका के एम वन एब्राम टैंकों को अस्सी के दशक में ही डिजाइन किया गया और इन टैंकों को अपना पहला लड़ाई 1991 में लड़ने का मौका मिला। गोल्फ वॉर में टैंकों के द्वारा दुश्मन के टैंकों के सामने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया गया और दोस्तों बिना एक टैंक को गवाए इस लड़ाई में अब्राहम टैंक ने सबसे बड़ा सक्सेस हासिल किया। पर अगर देखा जाए तो 2003 में और हाल ही में सऊदी अरब के द्वारा यमन में लड़ाई के दरमियान कुछ टैंकों को खोना पड़ा। इससे एक तरीके से अमेरिका के टैंकों के ऊपर थोड़ा बहुत सवाल तो आता है, पर यह इतना बड़ा सवाल नहीं कि इसका सॉल्यूशन ढूंढा ना जा सके। अमेरिका के तरफ से इन टैंकों में कई तरीके के अपग्रेडेशन के बाद नया एमुनेशन और आर्मर पैकेज और सेंसर के साथ इन टैंकों को एक तरीके से अभी भी अप टू डेट रखा गया। दोस्तों टैंकों के अगर फायर पावर को कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि इसराइल के मर्कावा मार्क फोर और अमेरिका के एम वन एब्राम दोनों टैंकों में ही 120 मिलीमीटर के गन को लगाया गया है। और दोस्तों ये दोनों गन ही इतना ताकतवर है कि ये सोवियत जमाने के किसी भी टैंक को एक ही बार में धूल चटा सकता है। पर अगर मर्कावा टैंक और अमेरिकी टैंकों में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि अमेरिका के टैंक के पास यूरेनियम से निर्मित शील्ड है जो मर्कावा टैंकों के पास नहीं है।
ये एक तरीके से टैंकों को डिसएडवांटेज तो देता है, लेकिन दोस्तों इससे इसराइल को घबराने का इसीलिए भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि 1980 से लेकर अब तक ना इसराइल को कोई भी लड़ाई में टैंकों को इस्तेमाल करने का आवश्यकता पड़ा और ना ही इसराइल के पड़ोसियों के पास इतना ताकत है कि इसराइल के इन टैंकों को फ़िलहाल चैलेंज कर पाए। पर अगर merkava टैंक के मेन गन को देखा जाए तो इसके द्वारा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों को फायर किया जा सकता है, जो क्षमता फ़िलहाल M1 Abrams टैंकों के पास नहीं है। दोस्तों, टैंकों के गोले के द्वारा जब लंबे दूरी में टारगेटों को एक्यूरेटली निशाना नहीं बना जा सकता है तो उस डिस्टेंस में इन एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों का इस्तेमाल करके इसराइल प्रिसीजन तरीके से हेलीकॉप्टर या फिर दुश्मन के आर्मर्ड व्हीकलों को तबाह कर सकता है। और दोस्तों, वो भी काफ़ी लंबी दूरी जहाँ तक टैंकों का गोले का पहुँच भी नहीं होता। पर अगर नया जनरेशन के वॉरफेयर को देखा जाए तो अब तक ऐसे टैंक के गनों से दागे जाने वाले मिसाइलों को इतना ज़्यादा सक्सेस नहीं मिला है। दोस्तों, दोनों टैंकों के ही sophisticated इक्विपमेंटों को देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि दोनों में ही sophisticated fire control system और डेटा लिंक नेटवर्क का इस्तेमाल किया गया है, जो फ्रेंडली आर्मरों के साथ आसानी से लिंक स्टेब्लिश कर सकता है। दोस्तों M1 Abrams और merkava दोनों टैंकों के ऊपर ही रिमोट कंट्रोल वेपन स्टेशन लगा हुआ है, जिसके इस्तेमाल करके टोरेट के अंदर से रह के ही दुश्मनों को ढेर किया जा सकता है। दोस्तों, ये एक तरीके से टैंक के क्रू को अर्बन वॉरफेयर में डायरेक्ट फायर से या फिर कोलेटरल डैमेज से तो बचाता ही है, लेकिन दूसरे तरफ़ अगर merkava टैंक के कैपेसिटी को देखे तो इसमें 60 मिलीमीटर के टैंक में इक्विप किए जाने वाले मोटार्स को भी लगाया गया है, जो एक तरीके से टॉयलेट के अंदर रह के भी फायर कर सकता है। ऐसे मोटार्स के इस्तेमाल से डायरेक्ट लाइन ऑफ़ फायर से बाहर रहने वाले ठिकानों को भी ध्वस्त किया जा सकता है। एग्ज़ाम्पल के रूप में अगर दीवार के पीछे कोई दुश्मन है तो ऐसे मोटार का इस्तेमाल करके merkava टैंक उसे भी ध्वस्त कर सकता है। और दोस्तों, इस तरीके के सिस्टमों को फ़िलहाल वॉरफेयर में काफ़ी महत्व दिया जा रहा है क्योंकि ये टैंकों को चारों तरफ़ से प्रोटेक्ट करने में काफ़ी ज़्यादा सक्षम भी है। दोस्तों, दोनों टैंकों के मोबिलिटी को अगर कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि अमेरिका के M1 टैंकों को ऐसे डिज़ाइन किया गया है कि इसे फास्ट आर्मर्ड वॉरफेयर में इस्तेमाल किया जा सके। एग्ज़ाम्पल के रूप में आप लोग इराक के लड़ाई को ही देख ले, जहाँ पे अमेरिका इन टैंकों का इस्तेमाल करके तेज गति से दुश्मन के क्षेत्र के अंदर प्रवेश करते हुए दुश्मन को सरप्राइज़ करने में सक्षम रहा। जबकि इसराइल के टैंकों को अगर देखा जाए तो इसे बेसिकली इसराइल के आवश्यकताओं को ही पूरा करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है डिफेंसिव रोल। इसराइल अपने दुश्मन देशों से अपने टेरिटरी के प्रोटेक्शन के लिए इन टैंकों का डेवलपमेंट किया है और इस वजह से इसके मोबिलिटी से अधिक इसके फायर पावर के ऊपर ही ध्यान दिया गया है। दोस्तों M1 Abrams टैंकों के अगर रफ्तार को देखा जाए तो इसके पहले वर्जन का रफ्तार रोड में करीबन बहत्तर किलोमीटर पर आवर है, जबकि ऑफ़ रोड में ये करीबन 48 किलोमीटर पर आवर है। लेकिन इसके upgraded version M1A2 on road करीबन 67 किलोमीटर पर आवर और ऑफ़ रोड करीबन 40 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। पर अगर merkava टैंकों को देखा जाए तो ये ऑन रोड 64 किलोमीटर पर आवर, लेकिन ऑफ़ रोड करीब करीब 55 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। मतलब merkava टैंक शायद ही रोड में ट्रैवल करते टाइम M1 Abrams को पकड़ सके, लेकिन ऑफ़ रोड में मतलब डेजर्ट एरिया में ये M1 Abrams से ज़्यादा तेज गति से दौड़ सकेगा। और दोस्तों, ये इसराइल के लिए इसीलिए भी आवश्यक है क्योंकि इसराइल के आसपास के जमीन डेजर्ट जैसा ही है। दोस्तों, अमेरिका के M1 Abrams टैंकों में हॉर्नवेल के द्वारा निर्मित A G T one five double zero multi fuel turbine engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसका क्षमता करीबन 1500 हॉर्स पावर है, जबकि इसराइल के merkava mark 4 में भी 1500 हॉर्स पावर के ही इंजन का इस्तेमाल किया गया है। लेकिन दोस्तों, एक ही तरीके के इंजन होने के बावजूद merkava mark 4 ज्यादा रेंज तक ऑपरेट हो सकता है और इसका रेंज करीब करीब 500 किलोमीटर के आसपास है, जबकि अमेरिका के M1 Abrams टैंकों के रेंज करीब करीब 426 किलोमीटर के आसपास है। जबकि दोस्तों, इसके अलावा merkava टैंक में एक ऐसा यूनिक फीचर्स है जो कोई भी वेस्टर्न टैंकों के पास नहीं है, और ये है इसका जो ammunition compartment है, इसमें एडिशनल 4 इन्फेंट्री मैन को भी कैरी करने का फैसिलिटी, जो एक तरीके से इन टैंकों को टैक्टिकल बेनिफिट भी देता है और आवश्यकता पड़ने पे इंजर्ड या फिर दूसरे ऑपरेशनल क्रू को भी इस compartment में कैरी किया जा सकता है। दोस्तों, इसके अलावा टैंक का सबसे महत्वपूर्ण होता है उसका आर्मर, मतलब यह कितना प्रोटेक्टिव है और दुश्मन के गोलों को कितना हद तक झेल सकता है। M1 Abrams टैंकों को देखा जाए तो 1980 के दशक में बनाया हुआ इन टैंकों में सबसे ताकतवर आर्मरों का इस्तेमाल किया गया है। M1 टैंकों के लिए बनाया गया Chobham armor एक तरीके से आर्मर टेक्नोलॉजी में भूचाल ला दिया था। M1 Abrams टैंकों के जो फ्रंटल आर्मर है ये इतना ताकतवर है कि इसे भेदने का ताकत दुनिया में बहुत ही कम एंटी टैंक मिसाइलों के पास है। इवन इराक के लड़ाई के दरमियान इराक के द्वारा एक भी टैंकों को भेदना इसीलिए भी पॉसिबल नहीं हो पाया। उस लड़ाई के दरमियान रशिया के टी सेवेंटी टू टैंकों के द्वारा दागे गए 125 मिलीमीटर के गोले भी इन टैंकों के सामने नाकाम पड़ गया। इसी वजह से ही टी सेवेंटी टू और अन्य रशियन टैंकों में फिलहाल 125 मिलीमीटर के आधुनिक गोलों को और मजबूत किया जा रहा है ताकि भविष्य में M1 के आर्मर को ये भेद सके। जबकि दूसरी तरफ अगर इसराइल के merkava टैंकों को देखा जाए तो इसमें भी आर्मर काफी घातक है, लेकिन अमेरिका के M1 Abrams टैंकों में इस्तेमाल होने वाले यूरेनियम आर्मरों से कमजोर है। इसराइल के द्वारा इसी वजह से एक नया तकनीक का इस्तेमाल किया गया है और टैंकों के फ्रंटल सेक्शन को एक स्लोपी मतलब एंगुलर सेक्शन में डिजाइन किया गया है। स्लोप होने की वजह से जहां पे फ्रंट आर्मर के थिकनेस बढ़ जाता है तो वहीं पे ये टैंकों के सिग्नेचर को भी छुपा सकता है और साथ में दुश्मन के द्वारा दागे जाने वाले गोलों को भी डाइवर्ट कर सकता है। दोस्तों, इसराइल के द्वारा इस तकनीक का इस्तेमाल करते हुए अपने टैंकों को काफी हद तक प्रोटेक्टिव बनाया गया है और साथ में merkava mark 4 में इसराइल के तरफ से मॉड्यूलर कॉम्पोजिट आर्मर पैकेज को भी इंक्लूड किया गया है, जो एक हद तक टैंकों को दुश्मन के हमले से बचाने में भी सक्षम है। पर इसराइल के द्वारा सबसे महत्वपूर्ण इनोवेटिव टेक्नोलॉजी है इसका एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम। वैसे तो ये आर्मर में गिना नहीं जाता है, लेकिन ये ऐसा एक बेहतरीन टेक्नोलॉजी है जो दुश्मन के मिसाइल और रॉकेटों को टैंक के आसपास भटकने से पहले ही मार गिरा सकता है। दोस्तों, एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम असल में एक तरीके से डिफेंसिव सिस्टम होता है जो हवा में ही दुश्मन के रॉकेट और मिसाइलों को मार गिरा सकता है। यह एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम इतना बेहतरीन है कि इसका इस्तेमाल फिलहाल इसराइल के अलावा अमेरिका के द्वारा और जर्मनी के लेपर्ड टैंकों में भी किया जा रहा है। अल्टीमेटली अगर दोनों टैंकों को ही एक साथ एक दूसरे के आमने सामने रखा जाएगा तो दोनों एक दूसरे को बेहतरीन टक्कर दे सकता है। पर दोस्तों, मेरा मानना यह है कि सामना सामनी लड़ाई में शायद इजरायली टैंक अमेरिका के आर्मर के वजह से थोड़ा कमजोर पड़े, लेकिन इसका एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम और इसका बेहतरीन डिजाइन इसे एक तरीके से बेनिफिट देगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।